तिल और गुड़ के लड्डू सर्दियों में सिर्फ स्वाद ही नहीं होते खाने के लिए, बल्कि ये सर्दियों में सेहत के लिए भी एक खजाना होते हैं। तिल और गुड़ के खाने के फ़ायदे, इससे सर्दी से तो राहत मिलती है और कई तरह की बीमारियों से भी छुटकारा मिलता है। मेरी जो आज की रेसिपी है Makar Sankranti special तिल और गुड़ की रेसिपी। चलिए रेसिपी देखते हैं। इसको बहुत ही कम समय में और बहुत कम चीज़ों के साथ घर पर आसानी से बनाया जा सकता है। चलिए रेसिपी में देखते हैं कि इसको कैसे बनाया जाता है।
हेलो फ्रेंड्स, मैं Santosh, welcome to my channel delicious food. Gud aur til ke laddu बनाने के लिए मैं यहाँ पर 500 ग्राम के करीब मैंने वाइट तिल लिए और इनको एक कढ़ाई में ले लिया और अच्छे से इनको रोस्ट करूँगी। मैंने जो कढ़ाई है वो हाई फ्लेम पे गर्म करके उसको बाद मीडियम आंच पे इनको रोस्ट करूँगी। इनको तब तक मैंने रोस्ट करना है जब तक ये इनका कलर ना चेंज हो जाए, और ये जब ये रोस्ट हो जाते हैं तब ये चटकने लगते हैं और इनका कलर भी हल्का चेंज चेंज होने लगता है। हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूनना, क्योंकि अगर हम ज़्यादा इनको भूनेंगे तो ये इनका जो स्वाद है वो कड़वा हो जाएगा। जब तक अब ये मैंने थोड़े इस इसमें से 100 ग्राम के करीब मैंने जो तिल है एक mixer jar में लूँगी और इनको अच्छे से थोड़ा पाउडर की तरह मैं इनको ग्राइंड कर लूँगी। और उसके बाद ग्राइंड करने के बाद जो हमारे साबुत तिल है जो उनमें मिक्स कर दूँगी। फिर अच्छे से इनको मिक्स करने के बाद फिर यहाँ पर हम गुड़ लेंगे। गुड़ है जो हमने जितनी क्वांटिटी तिलों की ली है उतना ही गुड़ लेना है, लेकिन मैं यहाँ पर दो तरीके से गुड़ का इस्तेमाल करूँगी, इसलिए आप मेरी वीडियो को एंड तक देखना। ये हमारे तिल है जो हमने ग्राइंड किए थे वो मिक्स कर लिए। अब मैं यहाँ पर nuts लूँगी जिसमें मैंने बादाम, कैश, काजू और पिस्ता लिया और इनको भी अच्छे से मैंने ग्राइंड कर लिया। अब एक कढ़ाई में फिर मैं desi ghee लूँगी और उसमें मैं गुड़ लूँगी कोई करीब 400 ग्राम के करीब। मैंने लगभग 400 ग्राम लिया और इसको ऐसे मैं हिलाते जाऊंगी जब गर्म करूंगी, और इसको तब तक हमने गर्म करना जब तक ये मेल्ट ना हो जाए, क्योंकि जो हमारा गुड़ है वो बहुत जल्दी मेल्ट हो जाता है। तो हम धीरे-धीरे करके इसको मीडियम आंच पे ही मेल्ट करेंगे। ये देखो मेल्ट होना शुरू हो गया है। जब तक हमारा गुड़ पूरी तरह मेल्ट नहीं होता तब तक हमने इसको ऐसे ही हिलाते रहना ताकि ये नीचे ना लग जाए। और आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना, क्योंकि गुड़ और तिल के लड्डू है बेहद स्वाद बनकर तैयार होते हैं और ये बनने में भी, बनाने भी बहुत आसान है और कम टाइम में कम चीज़ों के साथ बड़ी जल्दी बन जाते हैं और इसके सेहत के लिए बहुत फ़ायदा होता है। इनमें हमार हमें विटामिन ई, जिंक, और ये हमारे बालों को मजबूत करता है, हमारी सेहत के लिए भी बहुत इसके बेनिफिट है, स्किन को भी बहुत इसका फ़ायदा मिलता है, निखार लाता है। अब जो हमारे तिल है, जैसे ही गुड़ मेल्ट हो चुका पूरी तरह, जो हमारे तिल हमने ऑलरेडी रोस्ट करके रखे थे और ग्राइंड किए हुए थे, उनको इस गुड़ में मिक्स कर देंगे। इनको पूरी तरह अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि जो हमारा गुड़ है और तिल है, गुड़ अब्जॉर्ब हो जाए तिलों में, और इसका तभी ही टेस्ट आता है अच्छे से जब हम इनको मिक्स करेंगे। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना और अच्छा लगे तो मेरा चैनल लाइक करना, शेयर करना। अब यहाँ पे मैंने 200 ग्राम मैं नारियल बुरादा लिया है, desiccated coconut. इसका स्वाद भी और ये बढ़ जाता है इसके कारण जब हम नारियल इसमें मिक्स करते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे जो nuts हैं ग्राइंड करके रखे हुए थे उनको भी इसमें मिक्स कर दूँगी। आप अपने ऑप्शन के और चॉइस के हिसाब से कोई भी nuts जो लेना चाहते हैं ग्राइंड करके आप ले सकते हैं। अगर कोई स्किप करना चाहते हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आप मेरा चैनल लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। अब मैं एक वेसल में पानी लूँगी आधा ग्लास के करीब और उसमें तकरीबन मैंने 100 ग्राम गुड़ डाल दिया। इसको भी अच्छे से मेल्ट करूँगी। जैसे हम एक चाशनी तैयार करते हैं, जब जब तक ये मेल्ट नहीं होता तब तक हमने इसको स्पैचुला के साथ गुड़ को पानी में ऐसे शेक करना है। और ये देखो कितना अच्छा हमारा गुड़ है वो मेल्ट हो चुका है और इसकी थिक कंसिस्टेंसी बन चुकी है। अब ये हमारा जो मिक्सचर है बिल्कुल तैयार है। अब जो हमारे तिल है हमने तैयार ऑलरेडी किए हुए हैं, अब इसमें मिक्स कर देंगे। ये हमारा पर्पस यही है कि जो हमारे लड्डू है कई बार बनते नहीं है, तो जब हम इसे पानी में चाशनी बनाते हैं तो उसका जो हमारा मिक्सचर है स्टिकी हो जाता है और इससे लड्डू बनाने बहुत आसान होते हैं। तभी जब लड्डू इसके अब ये बिल्कुल ही जब पूरी तरह हम मिक्स कर देंगे और ये हमारे लड्डू बनाने के लिए पूरी तरह मिक्सचर तैयार है। आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग जो भी साइज़ रखना चाहते हो, अगर साइज़ बड़ा लेना चाहते हो तो बड़े साइज़ के लड्डू बना सकते हो, अगर छोटा है तो छोटे साइज़ के लड्डू बना सकते हैं। ये हमारी मकर संक्रांति की Lohri की एक स्पेशल, पंजाब की तो बड़े स्पेशल तिल और गुड़ के लड्डू होते हैं और ये बहुत ही स्वाद होते हैं खाने में और सर्दियों के लिए तो ये खाने का खजाना है। इससे हमारी जो कब्ज है, किसी को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, उससे भी छुटकारा मिलता है और स्किन भी बहुत निखरती है इसके साथ। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना और मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और जैसे हम पूरे जो मिक्सर हमने बनाया हुआ है इसके हम लड्डू बना लेंगे और बहुत अच्छे ये बनकर तैयार होते हैं। आप ट्राई ज़रूर करना।
क्योंकि तिल के जो शरीर के लिए और भी बहुत बेनिफिट है, खाने के फ़ायदे हैं। ये सर्दियों के मौसम में तो इस, इसको हर किसी को सेवन करना चाहिए, हर उम्र की, चाहे वो बच्चे हों, बड़े हों, बूढ़े हों। ये देखो कितने अच्छे हमारे लड्डू बनकर तैयार हो चुके हैं। ये कम मात्रा में, जैसे हमने आ, आधा किलो के करीब तिल और गुड़ लिया था, कम से कम डेढ़ दो किलो के करीब हमारे जो लड्डू है बनकर तैयार हो गए। ये प्योरली हाइजेनिक, हेल्दी और कम मात्रा में, कम खर्च में हमें इतनी क्वांटिटी मिल जाती है। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना। Thank you.